हमारे साथ इस समय मौजूद हैं जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी जी, जो अब से कुछ पल पहले तक वसीम रिजवी थे। सर, आज आपने सनातन धर्म को स्वीकार किया है, तो मुख्य वजह क्या रही जो आपने इस्लाम धर्म को त्यागा है और सनातन धर्म को अपनाया है?
मैंने त्यागा नहीं है, मुझको निकाला है। एक बार नहीं, बहुत बार निकाला है। मेरी लड़ाई आज का जो मुद्दा है, भगवान श्री राम के जो जन्म स्थान है उस पर जो बाबर ने एक कलंक को जन्म दिया था, आज हिंदुत्व ने अपनी ताकत दिखाकर आज के दिन उसको ढकेल दिया था। आज हिंदुत्व के लिए बहुत अच्छा दिन है। तो आज
आज यानी 6 दिसंबर।
6 दिसंबर, तो आज, आज के दिन मैंने ये इसलिए चुना कि तुमने हमको निकाल दिया। मेरा गुनाह क्या था? तुम रोज मेरी हत्या करने की साजिश करते हो, रोज मेरा सर काटने के हमको व्हाट्सएप भेजते हो, मैसेजेस भेजते हो, हर जुमे की नमाज के बाद मेरा पुतला फूकते हो, हर जुमे की नमाज के बाद मेरा कटे हुए सर का जो इनाम तुमने घोषित किया उसको बढ़ाते हो। तो जब तुम ये जारती हमारे साथ में कर रहे हो तो मैंने तो आईना दिखाने की कोशिश की थी, आपने समझने के बजाय मेरे दरवाजे ही बंद कर लिए। तो जब आपने दरवाजे बंद कर लिए, मेरा मर्जी है, मैंने सनातन धर्म कबूल कर लिया।
लेकिन सर, एक सर, एक आपने जैसे कहा कि आपको धर्म से निकाला गया है, लेकिन ना तो धर्म और ना ही धर्म स्थल किसी की मलकियत नहीं होते हैं। आप चाहते तो इस्लाम में रह के भी इसको और सुधारने का, जैसे आप बोल रहे हैं इसमें कुछ कमियां हैं, तो इसको सुधारने के लिए भी कुछ कर सकते थे।
सुधारने के लिए मैं अब भी करता हूँ, करूंगा और करता रहूंगा। सुधारा तो कहीं से भी रह के जा सकता है, लेकिन सवाल इस बात का है कि जब कोई सुधरने को तैयार हो, जब कोई सुधरता नहीं तो उससे संघर्ष करना पड़ता है। तो हमको इंसानियत के लिए इन कट्टरपंथी आईएसआईएस जैसी संगठनों से संघर्ष करना है और वो हम करेंगे।
और सर, अब यूपी के चुनाव भी नज़दीक आ रहे हैं, ये जो आपका निर्णय है, क्या कोई सियासी कारणों से भी इसको हम समझ सकते हैं क्या?
नहीं, देखिए, ये, ये निर्णय सियासी कारणों से नहीं है, लेकिन हम इतना ज़रूर हिंदुओं को मैसेज देना चाहेंगे कि मैंने इस्लाम की जो मुसलमान हैं उनकी राजनीति बहुत करीब से देखी है। मुसलमान हमेशा हिंदुत्व के खिलाफ वोट डालता है और इकट्ठा होकर डालता है। उसका मकसद आज से नहीं, हमेशा से। मुगलों ने भी यहाँ पर आकर हिंदुओं को अपमानित किया, यहाँ पर मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनाई, तो अपमानित करना था। ऐसा नहीं था कि हिंदुस्तान में जगह नहीं थी कि मंदिरों को तोड़ के ही बनाना है। वही आज का मुसलमान करता है। वो इतना कट्टर हो गया है कि हिंदू, हिंदुत्व के ऊपर जिसकी मोहर लगी हुई है उसको हराने के लिए वो एकजुट होकर उस सियासी पार्टी को वोट देता है जो उसको हरा रहा हो। तो हिंदुओं को भी ये बात सोचनी चाहिए कि तुम्हारे धर्म के खिलाफ कौन है, तुमसे नफरत कौन करता है। राजनीति में भी तुम्हें मजबूत होना चाहिए। अपने जो।